ओम शांति। आज 17 अक्टूबर 2022 है। ब्राह्मण बच्चे और दुनिया के सभी आत्माएं बार-बार यही पूछते हैं और मन में यही ख्याल आता है कि ये विश्व कब पूरा होगा, समाप्ति का समय कब आएगा। तो आज के Slogan से हम ये जानेंगे कि समाप्ति के समय को समीप कैसे लाया जा सकता है। आइए सुनते हैं आज का Slogan. अशरीरी बनने का अभ्यास ही समाप्ति के समय को समीप लाने का आधार है। कालों का काल महाकाल शिव बाबा के हम बच्चे मास्टर कालों का काल मास्टर महाकाल हैं। हम बच्चों को ये श्रेष्ठ सम्मान और श्रेष्ठ टाइटल बाप द्वारा मिला है, परंतु हमें ये सोचना है, हमने अपने आप को देखना है, क्या सचमुच हम मास्टर कालों का काल महाकाल है। काल के दो अर्थ हैं, एक है समय, दूसरा है मृत्यु। महाकाल माना समय पर विजय प्राप्त करने वाले और दूसरा मृत्यु पर विजय प्राप्त करने वाले। तो क्या हम सचमुच समय पर और मृत्यु पर विजय प्राप्त करने वाले मास्टर महाकाल बने हैं? ये हमें देखना है, न केवल खुश होना है कि हमें इतना श्रेष्ठ टाइटल मिला है। बाबा ने एक मुरली में कहा हुआ है कि बच्चे तुम समय के रचता हो, समय आपकी रचना है, इसीलिए आपको समय का इंतज़ार नहीं करना है, समय आपका इंतज़ार कर रहा है। समय का इंतज़ार करना माना समय आने पर अपने आप को तैयार करना, और उसके उल्टे हमें करना है, अर्थात समय से पहले मुझे अपने आप को तैयार करना है। और एक और अव्यक्त मुरली में बाबा ने ये कहा हुआ है कि समय बाबा से ये कह रहा है कि बाबा तुम्हारे जो ब्राह्मण बच्चे हैं वही समय को समीप लाने वाला है। और प्रकृति भी ये पूछती है बाबा से कि बाबा आपके बच्चे समाप्ति के समय को कब समीप लाएंगे, क्योंकि प्रकृति ही समाप्ति करने का साधन है, पूरे विश्व को समाप्त करने का प्रकृति ही निमित्त बनेगी।
इसीलिए दोनों ही समय और प्रकृति बाबा से पूछ रहे हैं कि तुम्हारे बच्चे हमको समीप, मतलब समाप्ति के समय के समीप कैसे लाएंगे। तो इसका अर्थ क्या है? समाप्ति के समय को समीप लाना माना अपने आप को संपन्न और संपूर्ण बनाना। संपन्न और संपूर्ण बनाने का आधार है अशरीरी स्थिति, क्योंकि अशरीरी स्थिति ऐसी स्थिति है जो हम शरीर से न्यारे, इस हद के देह प्रकृति से न्यारे अपने निजी स्वरूप में स्थित होने की स्थिति है, जिसमें हम अपने आप को संपूर्ण और संपन्न स्थिति का अनुभव करते हैं। बाप समान बाप के एकदम कंबाइंड स्वरूप की स्थिति का अनुभव करते हैं और इस स्वरूप में अपने अंदर के सारे अलॉय को गलते हुए अनुभव करते हैं। और इस संपूर्ण स्वरूप में जब स्थित होते हैं तो इस स्वरूप से, इस स्थिति से विनाश ज्वाला प्रज्वलित होती है और उसी समय समय को भी और प्रकृति को भी इशारा मिलता है कि अब समाप्ति का समय समीप आ गया है। इसीलिए हमें अभी अशरीरी बनने का अभ्यास करना है ताकि इस स्थिति से हम समाप्ति के समय को समीप लाए, समय को भी और प्रकृति को भी इशारा दे। ओम शांति।